Hello guys, welcome to our channel Kashmiri Delight Cooking. तो आज हम बनाने जा रहे हैं कश्मीरी स्टाइल बैंगन टमाटर। तो उसके लिए हम सबसे पहले बैंगन ले लेंगे, इसे हम कट कर लेंगे। साथ ही हम टमाटर ले लेंगे, ये दो से तीन टमाटो की प्यूरी है। अब हम कढ़ाई में ऑयल ले लेंगे। इस ऑयल में हमने बैंगन को डालना है, इसे हमने गोल्डन ब्राउन आने तक फ्राई करना है। आप देख सकते हो बैंगन गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब हम इसे ऑयल से बाहर निकाल लेंगे। हमारी इस वीडियो को एंड तक देखना और हमारी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना और हमारी चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करना। अब हम कढ़ाई में दो चम्मच ऑयल ले लेंगे। इसमें हम टमाटो की प्यूरी ऐड कर लेंगे और इसको पकाना है जब तक हमारे टमाटर अच्छे से पक ना जाए। अब हम इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे। सबसे पहले हमने इसमें ऐड किया है एक चम्मच हल्दी पाउडर और अब हम इसमें ऐड करेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच जीरा पाउडर और साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक और इसे मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं टमाटर अच्छे से पक गए हैं। अब हम इसमें फ्राई किए हुए बैंगन ऐड करेंगे और इसे टमाटर के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब हम इसमें आधा गिलास पानी ऐड करेंगे ग्रेवी के लिए और इसको मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें तीन हरी मिर्च ऐड करेंगे, ये स्लिट की हुई हरी मिर्च है और इसे भी मिक्स कर लेंगे। अब हमें इसको पाँच मिनट तक पकाना है। पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हो बैंगन टमाटर एकदम रेडी है। तो हमारी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना और हमारी चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you for watching.